एक बच्चा तो सम्हाल के मुखमंतरी बन गया यूपी में जिसका नाम है अकलेश यादो वो भी तो यंग हैं वो भी सरकार चला लिए तो इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि जब नौजवान हम लोग आगे आएंगे तो क्या कर सकते हैं जिस तरीके से लगतार हम लोग बिरजवारी को दूर करने के लिए निक्ति पत्र हम लोगों ने सब लोगों को देने का काम किया और अपने काम के जरिये इस चीज़ को हम लोग करेंगे और लोगों के बीच में दिख रहा है और कागजी नहीं है मोदी जी के तरह सोचल मीडिया पर यह थी पर अड़र्टीजमेंट जो परचार करते हैं उन्हों के तरह नहीं है धरातल पर हमारा काम होता है धरातल पर लोग देख भी रहे हैं काम हो रहा है कि अब अब रहा है हमारे कौन से बैया से स्यास तेज हो गया आप ही लोग तो पुछवाए थे बैयां दीए देग्यां बोलने के लिए और बोलिये और बोलिए अब नौजवान अब चाचा का आसिरवाद मिल रहा है आगे बढ़ने के लिए तो इसमें गलत क्या यह बतागी चाचा तो हम लोगों सुरू से लगे रहते हैं, आगे बढ़ाने के लिए नौजवान हैं, उनके भतीजा हैं हम लोग, कोई ऐसा तो चाचा भतीजा नहीं चाहेगा कि भतीजा का पैड तोड़ दिया जाए, घीच लिया जाए, वो तो आशिरवाद ही न देगा, आगे ही न सवाल करते हैं, तो हम तो आशिरवाद नहीं दिये हैं, हम नहीं कहा हैं, कि अरजुन है, वो असार्थी हम है, बार और एक ही को सवाल को आप लोग पूछ करके, आप अपने छोटे भाही होंगे, तो उसको आशिरवाद दिजेगा ने जी, नौमी के मौके पर सभी लोगों को शुप कामना है, और नौमी के मौके पर हम लोगों ने जो बच्चिया थी, कन्या, उनका पैर दोलाव ला करके, अच्छे कपड़े वगरा सब लोग को देखे, नोट बुक हमने देने का काम किया, नोट बुक, पढ़ाई करने के लिए, और पेड़ देने का काम किया, कि हमें इसके साथ साथ पढ़ावरान की भी रक्षा करना है, तो उसका एक संदेज हम लोगों ने विया से देने का काम किया, नोट बुक हमने जाएंगे, रावन बद का कारिक्रम ने है, क्या कुछ संदेज है? उसको भी आप खुद विनास कीजिए, विजद जस्मी की देने, जसारा मनाते हैं लोग, रावन का बद होता है,